नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब विज्ञापन से नगर निकाय ऐसे वसूलेंगे पैसे। अब Bihar में OPD की मुफ्त सलाह पाए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। आठ पुलिस प्रशिक्षकों को मिलेगा केंद्रीय गृह मंत्री का पदक। केंद्र के निर्देश पर Bihar में कॉलेज शिक्षकों के लिए ट्रेनिंग अनिवार्य। Prithwi ने असम के खिलाफ जड़ा पहला तिहरा शतक। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आठ पुलिस प्रशिक्षकों को मिलेगी केंद्रीय गृह मंत्री का पदक। Bihar राज्य के आठ पुलिस प्रशिक्षकों को केंद्रीय गृह मंत्री का पदक प्रदान किया जाएगा। दरअसल राज्यों, केंद्र शासित प्रदेश सीएपीएफ, सीपीयू के 320 पुलिस प्रशिक्षकों को उत्कृष्ट प्रदर्शन को देखते हुए वर्ष 2021-22 के लिए केंद्रीय गृह मंत्री का पदक दिया जाता है। बता दें कि इन 320 पुलिस प्रशिक्षकों में से आठ नाम ऐसे हैं जो Bihar से आते हैं। इन आठ पुलिस प्रशिक्षकों में जिनके जिनके नाम शामिल है उनमें संजय कुमार झा, संजय कुमार सिंह, बृजभूषण मिश्रा, निर्मल कुमार, जीना सिंह को, मोहम्मद सरवर अंसारी, दिलीप कुमार सिंह और राजेंद्र चौधरी के नाम शामिल हैं। अब विज्ञापन से नगर निकाय ऐसे वसूलेंगे पैसे। Bihar में नगर निकाय चुनाव पूरी होने के बाद सरकार के नगर विकास विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर Bihar नगर पालिका क्षेत्र विज्ञापन नियमावली 2023 लागू कर उन सभी विज्ञापनों से पैसा वसूलने के लिए तैयारी कर ली गई है जो विज्ञापन नगर निकाय के अंदर आते हैं। इस नियम का पालन सभी नगर निकाय के द्वारा किया जाना होगा। बता दें कि सरकार के द्वारा नई नियमावली 2023 लागू करते हुए पटना नगर निगम का विनियम 2012 निरस्त कर दिया गया है। मालूम हो कि नई नियमावली के अनुसार विज्ञापन को चार कैटेगरी के अंदर रखा गया है। वहीं विज्ञापनदाताओं को बोली में भाग लेने के लिए संबंधित पंजीकरण कराना होगा जो कि तीन साल के लिए मान्य होगा। अब inter pass अविवाहित छात्राओं को सरकार देगी पैसा। अब राज्य सरकार मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत उन inter pass बालिकाओं को पैसे देंगी जो अविवाहित होंगी। बता दें कि इसके लिए माध्यमिक शिक्षा विभाग की ओर से ऑनलाइन आवेदन के लिए पोर्टल भी खोल दिया गया है। मालूम हो कि इस योजना के तहत 2021 में इंटर उत्तीर्ण करने वाली छात्राओं को दस हजार तो वहीं 2022 में इंटर उत्तीर्ण करने वाली छात्राओं को पच्चीस हजार की राशि सरकार के द्वारा दी जाएगी। हालांकि इसके लिए कुछ दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं जिसके अनुसार बैंक अकाउंट छात्रा के नाम का होना चाहिए और इसके साथ ही अकाउंट किसी राष्ट्रीयकृत बैंक, मान्यता प्राप्त निजी बैंक या इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के Bihar में स्थित किसी भी शाखा में होना अनिवार्य है। Bihar में PDS दुकानदारों को मिलेगी आठ माह की margin money. बीते मंगलवार को राज्य भर के जनवितरण प्रणाली के प्रतिनिधि मंडल के द्वारा खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव विनय कुमार से मुलाकात कर फिलहाल जन वितरण दुकानदारों की हड़ताल को समाप्त कर दिया गया है, जिसके बाद विभाग के द्वारा राशन न बांटने वाले डीलर्स के खिलाफ प्रस्तावित कार्यवाही लेने की घोषणा कर दी गई है। और इसके साथ ही सचिव के द्वारा यह आश्वासन दिया गया है कि मार्च 2022 तक का margin money जारी कर दिया गया है। बाकी बचे शेष margin money केंद्र से मंजूरी दिए जाने के बाद जारी किए जाएंगे। बता दें कि इसी बातचीत के बाद डीलर्स ने हड़ताल वापस लेने की बात कही।
Srijan घोटाला मामले में Rajni Priya की खोज हुई तेज। Bihar के बहुचर्चित Srijan घोटाला मामले को लेकर सीबीआई के द्वारा फरार अभियुक्त Rajni Priya की खोज तेज कर दी गई है। इसी के तहत बीते दिन मंगलवार को सीबीआई भागलपुर के तिलका मांझी इलाके के न्यू प्राणवती लेन में स्थित Rajni Priya के घर पहुंची और उसके चार घरों पर जिला कल्याण कार्यालय के बैंक खाते से हुए 115 करोड़ के घोटाला मामले को लेकर पब्लिक नोटिस चिपकाई गई है। इसके साथ ही सीबीआई के द्वारा लोगों से यह भी अपील की गई है कि अगर उनमें से किसी को भी Rajni Priya से जुड़ी किसी प्रकार की सूचना मिलती है तो वे जल्द से जल्द सीबीआई के दिल्ली कार्यालय को दूरभाष पर सूचित करें। Pharmacist पद की योग्यता को लेकर Patna High Court का बड़ा फैसला। बीते दिन मंगलवार को Patna High Court के द्वारा Pharmacist पद की योग्यता को लेकर अहम फैसला लिया गया है, जिसके तहत अब से Pharmacist पद के लिए वही व्यक्ति योग्य होंगे जिनके पास फार्मेसी में डिप्लोमा होगा, न कि वे व्यक्ति जिनके पास बी फार्मा और एम फार्मा की डिग्री होगी। बता दें कि High Court के जस्टिस पीवी बचेंद्री और जस्टिस अरुण कुमार झा की खंडपीठ के द्वारा Bihar Pharmacist कैडर नियमावली के नियम छह का हवाला देते हुए कहा है कि Pharmacist पद के लिए वही व्यक्ति योग्य होंगे जो जीव विज्ञान एवं गणित विषय में inter pass हो और जो तीन पार्ट में फार्मेसी में डिप्लोमा किए हो। कोर्ट के द्वारा इस मामले पर सुनवाई राज्य सरकार और फार्मेसी में डिप्लोमाधारी छात्र अरविंद कुमार की तरफ से दायर याचिका पर की गई है। BPSC से चयनित पदाधिकारियों को अब Bipard देगा ट्रेनिंग। वैसे पदाधिकारी जिनका चयन बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि BPSC के द्वारा किया गया है, उन्हें प्रशिक्षण देने का कार्य अब बिहार लोक प्रशासन एवं ग्रामीण विकास संस्थान यानी कि Bipard देगा, न कि उनका संबंधित विभाग। बता दें कि राज्य सरकार के द्वारा यूपीएससी की तरह ही BPSC पदाधिकारियों को एक संस्थान के माध्यम से तीन महीने की कंबाइंड फाउंडेशन प्रशिक्षण कोर्स कराने का निर्णय लिया गया है, जिसके पहले बैच की शुरुआत पंद्रह जनवरी से की जा रही है, जिसमें कुल चार सौ पचास अफसर को शामिल किया गया है। मालूम हो कि इस दौरान चयनित अभ्यर्थियों का भारत दर्शन भी करवाया जाएगा। केंद्र के निर्देश पर Bihar में कॉलेज शिक्षकों के लिए ट्रेनिंग अनिवार्य। राज्य सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा सभी कॉलेजों के कुलपतियों को फरमान जारी कर कहा गया है कि अब राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत Bihar में कॉलेज शिक्षकों को अब 36 घंटे की ट्रेनिंग लेना अनिवार्य होगा। बता दें कि इसके समन्वय की जिम्मेदारी नैक के नोडल पदाधिकारी एन के अग्रवाल को दिया गया है। मालूम हो कि कॉलेज शिक्षकों की ट्रेनिंग को लेकर राज्य सरकार को केंद्र सरकार के शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लेटर भेजकर ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में विस्तार से बताया गया है। बता दें कि इस कोर्स को इग्नू के द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति के मानक के अनुरूप काफी शोध अध्ययन और अनुसंधान के बाद विकसित किया गया है। सहायक प्रोफेसरों की नियुक्ति पर High Court ने पूरी की सुनवाई। Patna High Court के जस्टिस संजीव प्रकाश शर्मा के द्वारा राज्य के 12 विश्वविद्यालयों में 4638 सहायक प्रोफेसरों की नियुक्ति में 50 प्रतिशत से अधिक आरक्षण दिए जाने के मामले पर सुनवाई करते हुए अपना फैसला सुरक्षित कर लिया है। बता दें कि इस मामले को लेकर याचिका डॉक्टर अमोद प्रबोध व अन्य के द्वारा की गई थी। वहीं वहीं याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट को बताया गया था कि आरक्षण नियम के तहत किसी भी परिस्थिति में 50 प्रतिशत से अधिक नियुक्ति में आरक्षण नहीं दिया जा सकता, जबकि चार हजार छह सौ सहायक प्रोफेसरों की नियुक्ति के लिए प्रकाशित विज्ञापन में एक हजार दो सौ तेईस पद सामान्य श्रेणी के लिए रखा गया है। अब Bihar में ओपीडी की मुफ्त सलाह पाए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। अब मरीजों को ओपीडी की सलाह पाने के लिए उन्हें न तो अस्पताल जाने की जरूरत पड़ेगी और न ही डॉक्टर से मिलने की, क्योंकि अब Bihar में मरीज ओपीडी की सलाह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुफ्त में ही पा सकते हैं। दरअसल ई संजीवनी ओपीडी ऐप के जरिए मरीज घर बैठे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए डॉक्टर से अपनी बीमारी के बारे में बात कर सकते हैं और अंत में डॉक्टर के द्वारा दिए गए ई प्रिस्क्रिप्शन को डाउनलोड कर सकते हैं। यह सुविधा मरीजों की परेशानी को देखते हुए शुरू किया गया है। इसके तहत अब मरीज गूगल प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड कर मुफ्त में सोमवार से शनिवार तक इलाज का लाभ उठा सकते हैं। वहीं अगर इस दौरान मरीजों को किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो स्वास्थ्य विभाग के द्वारा एक हेल्पलाइन नंबर 104 भी जारी किया गया है। Samadhan yatra से टला त्रिस्तरीय पंचायत उपचुनाव। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की Samadhan yatra और पंचायती राज विभाग की ओर से अधिसूचना जारी का पत्र राज्य निर्वाचन आयोग को नहीं मिलने की वजह से आयोग के द्वारा त्रिस्तरीय पंचायतों के उपचुनाव को टाल दिया गया है। बता दें कि आयोग के द्वारा सरकार को पत्र लिखकर 4 जनवरी को दो हजार छह सौ बेरासी सीटों पर पंचायत उपचुनाव कराने के लिए अधिसूचना जारी करने की अनुमति मांगी थी, लेकिन स्वीकृति नहीं दी जा सकी। वहीं अब यह अनुमान लगाया जा रहा है कि यह चुनाव मार्च से पहले आयोजित नहीं किया जा सकता है। इसका पीछे का कारण मुख्यमंत्री की Samadhan yatra का 7 फरवरी तक होना है। जेडीयू पर संजय जायसवाल ने कसा तंज। बीजेपी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने ललन सिंह के द्वारा Bihar में जल मार्ग परिवहन व्यवस्था को केंद्र की योजना लूट का जरिया बताने को लेकर तीखे वार किए। उन्होंने कहा कि जब भी Bihar के विकास की बात आती है तो जेडीयू नेता विरोध करने लगते हैं। पहले Bihar को बड़े भाई ने बर्बाद किया और अब छोटे भाई भी उसी रास्ते पर है। उन्होंने कहा कि ललन सिंह Bihar के विकास में बाधा उत्पन्न कर रहे हैं। दरअसल ललन सिंह ने कहा था कि बनारस से हल्दिया तक जहाज चलाने की केंद्र की योजना लूट का जरिया है। इस योजना से गंगा में बड़े पैमाने पर गाद जमा होगी। ये योजना किसी भी तरीके से सफल होने वाली नहीं है। जो गंगा नदी पर जहाज चलाने की बात कर रहे हैं वह सिर्फ जनता की पैसे की लूट कर रहे हैं। Bihar के उप मुख्यमंत्री से मिले भक्त चरणदास। Bihar में एक बार फिर से मंत्रिमंडल के विस्तार की चर्चा शुरू हो गई है। इसी कड़ी में कांग्रेस भी सक्रिय नजर आ रही है। बता दें कि Bihar कांग्रेस प्रभारी भक्त चरणदास ने Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से मुलाकात की और करीब 40 मिनट तक उन दोनों नेताओं के बीच मंत्रिमंडल विस्तार और महागठबंधन की समन्वय समिति के गठन को लेकर बातचीत की गई। मालूम हो कि कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह के द्वारा यह मांग की गई थी कि कांग्रेस कोटे से कम से कम 4 विधायकों को मंत्री बनाया जाना चाहिए। उनके द्वारा यह दावा भी किया गया है कि वे Bihar के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री से इस मांग को लेकर मुलाकात करेंगे। Prithwi ने असम के खिलाफ जड़ा पहला तिहरा शतक। असम के खिलाफ prithwi shaw ने अपनी घरेलू क्रिकेट का पहला तिहरा शतक जड़ दिया। उन्होंने खेल के दूसरे दिन पहले सेशन में 326 गेंद का सामना करते हुए अपनी ट्रिपल सेंचुरी पूरी की। बता दें कि यह स्कोर घरेलू क्रिकेट में उनका सर्वाधिक स्कोर है। prithwi shaw ने अपनी इस पारी में 43 चौके और 2 छक्के लगा है। मालूम हो कि prithwi shaw रणजी ट्रॉफी में मुंबई के लिए तिहरा शतक लगाने वाले 8वें बल्लेबाज बन गए हैं। पहले दिन का खेल खत्म होने तक Prithwi ने 240 रन बना लिए थे और तीसरे दिन भी उन्होंने अपने रन बनाने का सिलसिला जारी रखते हुए 300 का आंकड़ा छू लिया।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, असरफी मंडल, भान प्रकाश मौर्य, मन्नी कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी, रवि कुमार राम, अर्जुन राम, रविशंकर, नुन्नू गोलू कुमार, शंकर मुखिया, राजीव कुमार, लक्ष्मण बैठा, अहमद, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद नौशद राजा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ओपीडी की मुफ्त सलाह दिए जाने से लोगों को कितना फायदा मिलेगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो।